हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग। एक इंपॉर्टेंट मुद्दे पे हम बात करेंगे यहाँ पे। कल भी मैंने उसका जिक्र किया था जब मैं पोस्ट का एनालिसिस कर रहा था कि मिनिमम कितने मार्क्स लाओगे तो आपको SSC cgl 2018 के थ्रू जॉब मिल सकती है। ठीक, तो उसमें मैंने आपको बताया था कि काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो टीयर टू तक 500 से ज़्यादा स्कोर लेके आए हैं, लेकिन उनका फाइनल किसी भी लिस्ट के अंदर नाम नहीं है। तो मैं वही चीज़ें आपको यहाँ पे बताने की कोशिश करूँगा, ठीक है, थोड़ी सी डिटेल में बताऊँगा चीज़ें। और जो लोग जिनका लिस्ट में नाम नहीं आया उन्हें बिल्कुल भी यहाँ पे टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। देखो क्या क्या चीज़ें हैं, सारी चीज़ें यहाँ पे इस वीडियो में समझ लो। जी मैसेजेस मैंने दिखाए थे, इस तरह के ढेरों मैसेजेस मेरे पास ऑलरेडी आ चुके हैं, बहुत सारे लोगों के मेल्स आ चुके हैं रिगार्डिंग this कि सर ऐसा ऐसा हुआ है, मेरे टीयर टू तक चार सौ अट्ठानवे नंबर थे, मेरे टीयर टू तक पाँच सौ चालीस नंबर थे, पाँच सौ अस्सी नंबर थे, लेकिन मेरा अभी तक किसी भी लिस्ट में नाम नहीं आ रहा, मैं क्या करूँ यहाँ पे। तो इसमें SSC की तरफ से टेक्निकल ग्लिच हो सकता है। मैं आपको दिखा देता हूँ कि कहाँ पे डिस्क्रिपेंसीज आई हैं, ठीक। उसके बाद हम आगे डिस्कस करेंगे इस इशू को। आप ये देखोगे, ये आरटीआई लगाई गई थी आपकी तीस तारीख को, उनतीस तारीख को आपका पेपर हुआ था, तीस तारीख को आरटीआई लगाई थी। कमीशन से ये पूछा गया था कि कितने कैंडिडेट्स अपीयर हुए थे एग्जामिनेशन के अंदर, रीजन वाइज बता दो। तो यहाँ पे आरटीआई का रिप्लाई आ गया था इकतीस तारीख को। ये अमित कुमार ने आरटीआई लगाई थी, इन्होंने मुझे मेल किया था अपना आरटीआई का रिप्लाई, उसको यूज करके मैंने उस टाइम पे वीडियो भी बनाई थी इससे रिलेटेड। तो अगर हम बात करें इन सभी कैंडिडेट्स को अगर मैं जोड़ देता हूँ तो मेरे पास टोटल कैंडिडेट्स बनते हैं यहाँ पे बयालीस हज़ार पाँच सौ सत्तर। बयालीस हज़ार पाँच सौ सत्तर कैंडिडेट्स ऐसे थे जो टीयर टू एग्जामिनेशन में अपीयर हुए थे। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद नेक्स्ट पार्ट की बात करूं, ऐसे ही किसी और ने भी आरटीआई लगाई थी, ठीक है, उसी तीस तारीख को ही आरटीआई लगाई गई थी। आरटीआई नंबर से आप देख भी सकते हो, तो आरटीआई बिल्कुल जेन्युइन लग रही है। डबल वेरिफिकेशन के लिए मैंने एक और आरटीआई देखी, ठीक है, ये काफ़ी वायरल हो रही थी तो ये किसी ने मुझे भेजी थी, अभी रिसेंट की भेजी गई आरटीआई है ये। इसमें आप देखोगे बयालीस हज़ार पाँच सौ सत्तर, टोटल बयालीस हज़ार पाँच सौ सत्तर एस्पिरेंट्स टीयर टू में क्वालिफाई हुए थे। इन सबको ऐड करोगे तो भी ये आपके पास बयालीस हज़ार पाँच सौ सत्तर ही बनेगा। तो दोनों आरटीआई हमें एक ही बात कह रही है, कितने लोग अपीयर हुए थे एग्जामिनेशन के अंदर। अच्छा, अगर हम बात करें SSC ने अपनी जो अभी राइटअप आया था ना result का, उसमें कहा इकतालीस हज़ार आठ सौ तीन कैंडिडेट्स ही अपीयर हुए थे, राइट। तो मैंने सोचा क्या पता ये एडिटेड हो आरटीआई, तो मैंने भी एक बार चेक करा। उस टाइम पे मैंने तो आरटीआई नहीं लगाई थी इसके लिए, लेकिन मैंने किसी और चीज़ के लिए आरटीआई लगाई थी और ये उसी टाइम की आरटीआई है, ठीक है, अट्ठाईस बारह की आरटीआई है। आप देखोगे यहाँ पे जो सीरियल नंबर है मेरी आरटीआई का वो है इकसठ हज़ार एक सौ पंद्रह, और जो इन दोनों आरटीआई के सीरियल नंबर है वो भी लगभग इसके आसपास ही है, ठीक है। इकसठ हज़ार एक सौ सत्ताईस है एक आरटीआई का नंबर, एक का है इकसठ हज़ार सतासी, तो सीरियल नंबर भी लगभग मैच कर रहे हैं। तो मतलब ये जेन्युइन आरटीआई है, मतलब इतने लोग अपीयर हुए थे एग्जामिनेशन में। अब SSC का राइटअप अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे थोड़ा सा बदलाव आता है। SSC कहती है कि इकतालीस हज़ार आठ सौ तीन कैंडिडेट्स ही अपीयर हुए थे एग्जामिनेशन के अंदर।
आरटीआई बयालीस हज़ार पाँच सौ सत्तर, SSC कह रही है इकतालीस हज़ार आठ सौ तीन। तो सवाल ये उठता है कि जो सात सौ सड़सठ कैंडिडेट्स हैं वो कहाँ गए, उनके पेपर्स के साथ क्या किया गया, क्यों राइटअप में उनका जिक्र नहीं है। और मैं समझता हूँ हो सकता है ये सात सौ सड़सठ कैंडिडेट्स वही हों जिनका किसी भी लिस्ट में नाम नहीं आया अच्छे नंबर आने की वजह से। तो यहाँ पे SSC के एंड से एक टेक्निकल ग्लिच हो सकती है, राइट। अब करना क्या है, कैसे करना है, मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा। सबसे पहले तो टेक्निकल ग्लिच के बारे में समझते हैं कि SSC से पहली ये पहली बार हुआ ऐसा कुछ या पहले भी हो रखा है। तो ऐसा पहले भी बहुत बार हो रखा है, ठीक है। अगर मैं ज़्यादा पीछे ना जाते हुए mts 2019 टीयर 1 के result की बात करूं, टीयर 1 का result आपका घोषित किया गया था 5 नवंबर को, ठीक है। कट ऑफ आ गई थी सभी रीजन्स की। अगर हम बात करें फिर इसके बाद इसका रिवाइज result भी आया था 11 नवंबर को। हुआ क्या था, गलती क्या हुई थी SSC से, वो भी देखते हैं एक बार। इन्होंने क्या करा, टोटल 38 लाख कुछ कैंडिडेट्स अपीयर हुए थे जिन्होंने फॉर्म भरा था, अपीयर होने वाले 19 लाख कुछ कैंडिडेट्स थे, ठीक है। 18 से 25 एज ग्रुप पे इतने कैंडिडेट्स क्वालिफाई करे थे, 18 से 27 एज ग्रुप पे इतने कैंडिडेट्स ने क्वालिफाई करा था। एक तो सबसे बड़ी गलती क्या हो गई थी यहाँ पे, जब इन्होंने कट ऑफ निकाली ना, क्या करा, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की कट ऑफ क्या कर दी थी 83.95 कर दी, और यूआर कैटेगरी की कट ऑफ कितनी थी बिहार रीजन से, आप देखोगे 82.36, ठीक है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की कट ऑफ ज़्यादा कर दी यूआर कैटेगरी, जबकि ऐसा कभी नहीं होता है। जो हमारे पास रिजर्व कैटेगरीज है उनकी कट ऑफ हमेशा कम होगी अनरिजर्व कैटेगरी से, उससे ज़्यादा नहीं जा सकती, ठीक है। क्योंकि जब result निकाला जाता है, कट ऑफ डिसाइड की जाती है, तो हम देखते हैं ना कि यूआर कैटेगरी में इतने लोग ऐसे हैं जिन्होंने यूआर कैटेगरी के स्टैंडर्ड से भी एग्जाम में ज़्यादा स्कोर किया है। ओबीसी कैटेगरी का नीचे लिखा होता है, ठीक है, एससी कैटेगरी का, एसटी कैटेगरी का, वो सारा यहाँ पे अलग से लिखा होता है, राइट। तो यहाँ पे थोड़ी सी गड़बड़ हो गई थी कि उन्होंने वो इंक्लूड नहीं करा और उसके बाद ऐसे ही result दे दिया। cgl 2019 टीयर 1 का result अगर आप देखोगे तो उसमें यूआर कैटेगरी से क्वालिफाई करने वाले कितने कैंडिडेट्स हैं, ठीक है, अप्रॉक्सीमेटली आपकी जो देखोगे 25,000 कुछ कैंडिडेट्स थे बस यूआर कैटेगरी से जो क्वालिफाई कर रहे थे टीयर 1 में cgl 2019 टीयर 1 एग्जामिनेशन में, राइट। लेकिन अगर हम नीचे देखोगे डिस्क्रिप्शन में तो आपको दिखेगा ओबीसी कैटेगरी से जो क्वालिफाई करने वाले कैंडिडेट्स थे, ठीक है, जो टीयर 1 की क्वाली जो कट ऑफ को यूआर कैटेगरी की कट ऑफ को क्लियर कर पा रहे थे ओबीसी कैटेगरी से, वो इससे भी ज्यादा थे, राइट। तो दोनों चीजों को मिला के कट ऑफ डिसाइड की जाती है, क्योंकि हमें पता है कि अगर ओबीसी कैटेगरी का बंदा यूआर कैटेगरी से ज्यादा नंबर लेके पोस्ट लेता है तो उसे यूआर कैटेगरी की जॉब दी जाती है। तो इसी चीज को ध्यान में रखते हुए यूआर कैटेगरी की कट ऑफ डिसाइड की जाती है और अदर कैटेगरीज की कट ऑफ भी उसी तरह से डिसाइड की जाती है। इसलिए हमेशा क्या होता है, यूआर कैटेगरी की कट ऑफ हमेशा हाई रहेगी as compare to other category, चाहे अदर कैटेगरीज के लोग ज्यादा स्कोर करें यूआर कैटेगरी से। ये चीज़ क्लियर हुई सभी लोगों को, तो ये दिक्कत आई थी। और एक एक्स सर्विस मैन में भी प्रॉब्लम थी, एक्स सर्विस मैन को उनकी रिजर्व कैटेगरीज में नहीं डाला गया था। तो 11 तारीख को क्या हुआ था, उसका रिवाइज result आया था, ठीक। तो उसमें क्या करा था इन्होंने, जो कैंडिडेट छूट गए थे लगभग यहाँ पे मेंशन होगा 9551 कैंडिडेट्स को और मौका दिया गया था टीयर टू में अपीयर होने के लिए, और रिवाइज result आया था, कट ऑफ भी रिवाइज होकर आई थी। ये चीज़ समझ आई। तो टेक्निकल ग्लिच पहले भी SSC के एंड पे हो रखा है और ये भी मेरे ख्याल से एक टेक्निकल ग्लिच ही होगा। जब आप इतना अच्छा स्कोर कर रहे हो तो बहुत ही कम चांसेस होते हैं कि तैंतीस से आपके कम नंबर हो। बाकी कुछ केसेस बनते हैं कि आपके तैंतीस से कम नंबर रह गए, या फिर आपने फ्रंट शीट पर कोई प्रॉब्लम कर दी, रोल नंबर सही से नहीं लिखा, ठीक है, नाम सही से नहीं लिखा, या मीडियम लिखना भूल गए, या कुछ और करना भूल गए, जिसकी वजह से भी पेपर कैंसिल हो जाता है। लेकिन यहाँ पे आप आरटीआई में देखोगे अपीयरिंग कैंडिडेट्स की आरटीआई थी, उसमें आपके अपीयरिंग कैंडिडेट्स कितने थे, ज़्यादा थे। और यहाँ पे ये नहीं कह रहे कि क्वालिफाई हुए या नहीं हुए, ये अपीयरिंग कैंडिडेट्स की बात की जा रही है। तो सात सौ सड़सठ नंबर यहाँ पे कम है, इनमें से ही कुछ लोग होंगे जिनका नाम लिस्ट में नहीं है, ठीक है। ऑफिशियली जो कुछ लोग बता रहे हैं कि सौ से ज़्यादा लोग कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनके पाँच सौ ज़्यादा नंबर थे और उनका लिस्ट में नाम नहीं है, लेकिन ये ज़्यादा भी हो सकता है, दो सौ ढाई सौ नंबर्स भी हो सकते हैं जिनके मार्क्स कम भी रहे हों और जिनका लिस्ट में नाम ना आया हो, जबकि उनकी मार्क्स कट ऑफ से ज़्यादा हों। तो किसी को भी यहाँ पे टेंशन लेने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। अगर ऑफिशियली कुछ गड़बड़ हुई है तो वो सही हो जाएगी, SSC जल्दी उसका रिवाइज result दे देगा। उसके लिए हमें अपनी बात SSC तक पहुंचानी पड़ेगी। उसके लिए हमें क्या करना है अभी ये भी समझते हैं। देखो, सबसे पहले तो अभी आपके मार्क्स आने वाले हैं, मार्क्स आने तक का वेट करो और कुछ नहीं करना, सिर्फ मार्क्स आने दो। आरटीआई लगा दो अपनी डिस्क्रिप्टिव की कॉपीज के लिए, जिससे कि जल्द से जल्द आपकी डिस्क्रिप्टिव की कॉपीज मिले। आरटीआई के लिए अलग से वीडियो बना दूंगा, वरना चैनल पर सर्च करोगे आपको मिल भी जाएगी कि आरटीआई कैसे लगाते हैं, डिस्क्रिप्टिव की कॉपी कैसे मंगाई जाती है। तो आरटीआई में मेंशन कर देना कि आपको सॉफ्ट कॉपी और हार्ड कॉपी दोनों दे दें, ठीक है। सॉफ्ट कॉपी जल्दी मिल जाएगी शायद आपको, अगर सॉफ्ट कॉपी प्रोवाइड कर रहे हैं। पहले तो हार्ड कॉपी आती थी, उसके बाद कुछ लोगों ने बताया कि अब सॉफ्ट कॉपी भी आने लग गई है, सॉफ्ट कॉपी दे देते हैं। तो अगर सॉफ्ट कॉपी दे देते हैं तो वो जल्दी आ जाएगी, क्योंकि वहाँ पे उन्हें सिर्फ फोटो खींच के मेल वही करना है। हार्ड कॉपी में तो वो भेजना पड़ेगा, पोस्ट ऑफिस जाएगी, फिर आपके घर पे आएगी बाय पोस्ट, में लंबा टाइम लगेगा। तो सॉफ्ट कॉपी और हार्ड कॉपी दोनों ही बोल देना, जोन सी भी मिल जाए आपको जल्दी। तो आरटीआई से आपको डिस्क्रिप्टिव की कॉपी मिलेगी, आपको पता चलेगा क्या हुआ है वहाँ पे। और तीन चार दिन में जो भी है आपके मार्क्स आने वाले हैं, मार्क्स से भी चीज़ें काफ़ी हद तक क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। और उसके बाद मेरे ख्याल से अगर SSC के एंड पे गलती होगी तो आपको रिवाइज result मिल जाएगा, ज़्यादा कुछ मेहनत आपको नहीं करनी पड़ेगी। पीजी पोर्टल पे ग्रीवेंस डाल देंगे, वरना SSC हेडक्वार्टर पे जाके आप जाके वहाँ पे भी बात कर सकते हो, वरना सभी लोग आपके साथ हैं, आपको बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। अगर ऐसा हुआ आपके पास कुछ डॉक्यूमेंट्स ऐसे हैं, आपके पास ज़्यादा हैं, लिस्ट में नाम नहीं है, आप मुझे भेज देना। मेरी ईमेल आईडी है R E V by E G U E D U at the rate Gmail dot com. Description box में भी मेरी ईमेल का लिंक मिलेगा आपको। मार्क्स आने के बाद अपना मार्क्स का स्क्रीनशॉट भेज सकते हो आप मुझे साथ ही साथ, ठीक है। लिस्ट में आपका नाम नहीं है, वहाँ पे मैं एक बार वेरीफाई भी कर लूँगा खुद, और उसके बाद जो भी होगा सारे स्टेप्स मैं आपको बता दूंगा आगे क्या करना है, हम सारे मिलके क्या कर सकते हैं। तो यहाँ पे टेंशन लेने वाला कुछ नहीं है, तो बस यही कह रहा हूँ कि घबराओ मत बिल्कुल भी। और जो आपके व्हाट्सएप ग्रुप्स वगैरह हैं मैं खुद क्रिएट कर दूंगा, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। मैं बना लूँगा, जितने भी लोग हैं जिनका नाम नहीं आया, जो ऐसे लोग हैं हमारे चैनल पर बहुत ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं, तो जितने भी इफेक्टेड लोग हैं इस चीज़ से, उन वो एक ही ग्रुप के अंदर आ जाएंगे और फिर हम प्लान कर सकते हैं चीज़ों को कि क्या किया जा सकता है जिससे कि जल्द से जल्द चीज़ें सही हों, ठीक। तो बस यही था कि टेंशन मत लो बिल्कुल भी, जो भी होगा सही होगा।
और इस वीडियो में मैं आपसे यही विदा ले रहा हूँ। So bye bye, take care, जय हिंद।